नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। gyanvapi में जिस दिन का इंतजार था, तकरीबन 31 सालों से जिस वक्त का इंतजार था, वो घड़ी आ गई। वो घड़ी उस वक्त आई जब 31 जनवरी के दिन जिला कोर्ट ने यह फैसला सुनाया कि हिंदू अब व्यास जी में, जो तहखाने में व्यास जी हैं, उनकी पूजा कर सकते हैं। हालांकि पहले इनकी पूजा की जाती थी, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में जिस वक्त मुलायम सिंह यादव की प्रदेश में सरकार थी, उस वक्त इस पूजा पर रोक लगा दी गई थी। लेकिन जैसे ही एएसआई का सर्वे आया, उसमें सर्वे में सामने आया कि तकरीबन 32 से 36 शिलालेख ऐसे वहां मौजूद हैं जो ये बताते हैं gyanvapi के भीतर कि एक भव्य मंदिर को तोड़कर उसके ऊपर गुंबद बनाए गए, मस्जिद का निर्माण किया गया। लेकिन जैसे ही कोर्ट का फैसला आया, उस कोर्ट के फैसला आने के करीब 9 घंटे बाद जो है हिंदू पक्षकारों ने, हिंदुओं ने, व्यास जी का जो परिवार है उन्होंने जो है तहखाने में पूजा अर्चना शुरू की। ये तस्वीरें आप NMF news पर सबसे पहले देख सकते हैं। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं ये वही व्यास जी का तहखाना है जिसमें पूजा का करने का अधिकार जो है दिया गया है। यहाँ मंदिर जी, पंडित जी खड़े हैं और वो पहले बैरिकेडिंग को तोड़कर यहाँ रास्ता बनाया गया। उसके बाद क्योंकि जो है जो नंदी की जो प्रतिमा थी उसके बाद से जो शुरू होता था वो मस्जिद का हिस्सा शुरू हो जाता था और वहां बैरिकेडिंग की गई थी, तारबंदी की गई थी। लेकिन फिर कोर्ट के आदेश के बाद वो बैरिकेडिंग हटाई गई, वो बैरिकेडिंग काटी गई और फिर जो है व्यास जी तहखाने में पूजा अर्चना शुरू की गई। ये तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे, दिखाइएगा जो है कि किस तरीके से जो है यहाँ पूजा की जा रही है। आप देख सकते हैं आरती भी की गई यहाँ। और ये सबसे पहले NMF news पर तस्वीरें आपको दिखाई जा रही हैं। ये पूरा विजुअल दिखाइएगा एक बार जो है, देखिए किस तरीके से घंटियों की धुन है, पुजारी जी जो है पूजा कर रहे हैं। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, ये तस्वीरें हर उस, उस हिंदू को गौरवान्वित करने वाली हैं जो ये चाहते थे कि gyanvapi में पूजा का अधिकार मिले। पहले यहाँ गंगा जल से शुद्धिकरण किया गया gyanvapi का जो तहखाना है उसका, फिर Vyas parivar ने यहाँ आरती की, भोग लगाया। पूजा के लिए Vyas parivar के सदस्यों ने gyanvapi के तहखाने में पहले गंगा जल से उसका शुद्धिकरण किया, उसके बाद वहां पूजा की गई। आपको बता दूं 31 साल बाद gyanvapi के तहखाने में कोर्ट के फैसले पर यह पूजन शुरू करवाया गया। gyanvapi के व्यास जी के तहखाने के लिए नंदी के पास की बैरिकेडिंग काटी गई, एक वैकल्पिक रास्ता बनाया गया, फिर वहां जिससे कि पूजा करने के लिए वहां जाया जा सके। तहखाने का एक बार फिर बता दूं जो आपको गंगा जल से शुद्धिकरण किया गया, उसके बाद वहां मंत्रोच्चारण के साथ आरती और पूजा की गई। इस दौरान भगवान को चरणामृत का भोग लगाया गया। वहां मौजूद जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन और मंदिरों से जुड़े लोगों में उस प्रसाद को बांटा गया। कोर्ट के आदेश का अनुपालन करवाते हुए जिला प्रशासन ने पूजा के बाद आम दर्शनार्थियों के लिए फिलहाल रोक लगा दी है।
लेकिन जब जो है जिला कोर्ट का फैसला आया, उसमें ऐसा कहा गया था, प्रशासन को ऐसा कहा गया था कि अब सात दिन के भीतर इस चीज की व्यवस्था करवाएं, जो है पूजा की व्यवस्था करवाएं, जिससे हिंदू पक्ष वहां, हिंदू अपनी आस्था के मुताबिक वहां पूजा कर सके। लेकिन देखिए जल्दबाजी कितनी थी, या फिर कहें कि अपने भगवान को पूजने की जो है हिंदुओं में कितनी उत्सुकता थी। रात को ही बैरिकेडिंग काट दी गई, एक वैकल्पिक रास्ता बनाया गया और फिर उस जगह का पहले गंगा जल से शुद्धिकरण किया गया और उसके बाद वहां मंत्रोच्चार के साथ पूजा अर्चना पूजा अर्चना की गई विधिवत तरीके से, जिस तरीके से सनातन धर्म में पूजा की जाती है। इस पूरे मामले पर जो व्यास के जो पंडित जी हैं जितेंद्र आनंद व्यास, उनकी भी उनके उन्हें भी एक बार हम आप सुनवाएंगे कि उनका क्या रिएक्शन था जब पूजा अर्चना रात में की गई, तकरीबन नौ घंटे के बाद उन्होंने जब पूजा की उसके बाद उन्होंने क्या कहा वो भी सुनिए एक बार।
पहले तो कैमरे पे आपका नाम जानना चाहेंगे।
मेरा नाम जितेंद्र नाथ व्यास है।
सब व्यास जी कल कितने बजे पूजा हुई और क्या क्या विधि विधान पूजा में रहा?
कल पूजा साढ़े बारह बजे से शुरू हुई है, समझ लीजिए एक सवा एक बजे तक चला, समझ रहे हैं ना।
हम्म
और वहाँ मंदिर के पांच पुजारी थे, हम लोग मौजूद थे, Vyas parivar के लोग वहाँ पर।
हम्म हम्म
गणेश्वर शास्त्री जी थे और मूथा जैन जी थे पुलिस कमिश्नर, और आशलिंगम जी एम साहब भी थे और मंडलायुक्त कौशल राज शर्मा, ये लोग वहाँ मौजूद थे।
हम्म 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 हम्म। कैसे पूजा हुई, क्या क्या पूजा में इस्तेमाल हुआ?
पूजा में क्या इस्तेमाल होगा, पहले जो हम लोग उसमें प्रवेश किए तो गंगा जल से सब शुद्धिकरण हुआ, छिड़का गया सब जगह जो है।
हम्म हम्म
उसके बाद जो आकृतियाँ बनी हुई थी उनको जो है प्रयुक्त किया गया खंभों में।
हम्म
फिर उसके बाद पूजा शुरू, फूल अक्षत से पूजा उनका शुरू हुआ खंभों में।
हम्म हम्म
फिर जो आकृतियाँ वहाँ थी क्षतिग्रस्त जो है कि जो है वहाँ पर, जैसे कि मगरमच्छ की मूर्ति है और जो है समझ लीजिए कि कुछ क्षतिग्रस्त मूर्तियाँ हैं शंकर उनकर जी की, उन सबों का पूजन वूजन वहाँ शुरू हुआ।
हम्म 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 हम्म
तो उसके बाद तो पूजन शुरू हुआ स्वास्ति वाचन से, समझ लीजिए धूप गंध अक्षत माला फूल ये सबसे पूजन उनका शुरू हुआ।
हम्म हम्म।
हाँ,
प्रसाद में क्या क्या चढ़ाया गया?
साथ में मीठा चढ़ा गया, भोग लगता है नैवेद्य का, ये सब होता है, दूध चढ़ाया जाता है, यही सब है, धतूरा है, माला है, फूल है, ये सब चढ़ता है।
हम्म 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 हम्म।
और क्या चढ़ेगा
कुछ प्रसाद वितरण भी किया गया भक्तों में।
वो तो बात लीजिए तो प्रसाद तो वितरण किया जाएगा, अब तो क्या
हम्म
गुरु जी ये कहा जाता है कि सबसे पहले गणेश जी की पूजा होती है, तो वहाँ किसकी पूजा हुई थी?
प्रसाद थोड़ी खा ले पुजारी लोग जी।
गणेश जी की हुई थी या
वो तो मंत्र द्वारा गणेश जी की पूजा हुई,
हम्म
मंत्र द्वारा पूजा होती है।
हम्म हम्म। शुरुआत सबसे पहले गणेश जी
सुमुखश्च एकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः लंबोदर विट्टो का धूम चतुर्भाल भाल चंद्रो गजानन द्वादशैतान नामानि है पृथ्वी विद्या में वाचा प्रवेशे निर्गमे संग्राम चाहते।
हम्म।
तो गणेश जी का पूजन तो मंत्र से भी हो सकता है, मंत्र से हुआ,
कौन कौन विग्रह कौन कौन विग्रह थे अभी जो स्थापित हुए हैं, जो विग्रह हैं जो विग्रह थे कौन कौन से विग्रह हुए हैं?
स्थापित नहीं हुए हैं वो तो जो बता तो रहा हूँ आपको मैं।
हम्म
मगरमच्छ की मूर्ति थी, स्वास्तिक के निशान बने हुए हैं खंभों में, और जो वहाँ क्षतिग्रस्त मूर्तियाँ थी और जो शिवलिंग है ये तो है ही है, उन सबों की पूजा हुआ
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, इकतीस साल बाद का इंतजार खत्म हुआ है व्यास जी आपके परिवार का, क्या कहना चाहेंगे?
जी।
अब इसमें क्या कहना चाहे, हम लोग परिवार तो खुशी है ही है भाई, हमारा जो है चीज़ हम लोग को अंदर जाने को मिला, पूजा करने को मिलेगा, और क्या खुशी, उससे बढ़ के खुशी क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
हमारे पूर्वजों का इतना जो है नहीं कि परिश्रम जो है फल दे रहा है, और क्या है।
गुरु जी एक सवाल और कि अब नियमित पूजन की पद्धति जो है, कब प्रशासन से कुछ बातचीत हुई कि कब से शुरू कर रहे हैं, कब से
नहीं, ये ये तो अभी प्रशासन ने नहीं अभी कुछ बोला है, लेकिन एक हफ्ते का बोला है कि एक हफ्ते का अब आदेश जो है देखिए आएगा एक हफ्ते में तो
व्यास जी के बारे में।
एक हफ्ते से नियमित पूजा होने, लेकिन अब जो प्रतिदिन तो पूजा होगा ही, अब भोग आरती होगी, भोग तो लगेगा ही
पूजा। हाँ, अब तो प्रशासन के ऊपर है, अब देखिए जब वो अपना कहे, अभी हम लोगों को इसकी सूचना नहीं दी है।
नहीं। किसी मंदिर की क्या पद्धति होती है कि एक बार पूजन हो गया तो अब तो रेगुलर होता है।
हाँ तो हाँ रेगुलर होता है, अब वो कराएंगे जैसा भी होगा, अब तो प्रशासन के ऊपर है। वहाँ ट्रस्ट जो है, अब ट्रस्ट वाले पूजा कराए हैं, ट्रस्ट वालों के अधीन है तो अब कराएंगे पूजा।
हम्म। हम्म।
हम लोग तो वहाँ रहेंगे, सारा अधिकार तो हम लोगों को है ही है। अब उनके पास थोड़ी कोई डॉक्यूमेंट तो कोई कागज़ थोड़ी इनके पास, विश्वनाथ मंदिर के पास वहाँ का।
ठीक।
तो ये आपने जितेंद्रानंद जी व्यास जी को सुना। ये व्यास जी तहखाने में व्यास जी जो मौजूद हैं उनकी जो पूजा अर्चना करते हैं वो यही परिवार पूजा अर्चना करता है, लेकिन अभी फिलहाल एक वैकल्पिक रास्ता बनाकर, बैरिकेडिंग काटकर एक वैकल्पिक रास्ता बनाकर तहखाने तक पहुंचा गया, वहां जाकर व्यास जी की पूजा की गई। और अब जिस तरीके से एक बार पूजा हो गई है तो अब इस बात की उम्मीद है कि अब नियमित तरीके से, नियमित रूप से अब वहां पूजा होगी। हालांकि प्रशासन को एक हफ्ते का वक्त दिया गया है कि प्रशासन वहां की जो है व्यवस्थाओं को सुनिश्चित करे कि जो है वहां पूजा अर्चना के लिए दर्शनार्थी जा सकें, पंडित जी जा सकें और आम जो श्रद्धालु हैं वो भी व्यास जी के भीतर दर्शन करने के लिए जा सकें। इस तरह की व्यवस्था करने के लिए कोर्ट ने आदेश दिया है जिला प्रशासन को कि एक हफ्ते में इस बात की इसे, इस व्यवस्था को सुनिश्चित करें। तो आपने व्यास जी को भी सुना और जिस तरीके से तस्वीरें आई हैं, और मैं आपको लगातार बता रहा हूं कि ये तस्वीरें इतनी अभिभूत करने वाली हैं, इतनी उत्सुकता भरी ये तस्वीरें हैं कि 31 साल बाद जब पूजा अर्चना शुरू की गई, इन तस्वीरों के माध्यम से हर एक सनातनी जिसे भी इस फैसले का इंतजार था कि कब gyanvapi में पूजा अर्चना शुरू की जाए। हालांकि जो है अभी श्रृंगार गौरी की पूजा के लिए भी एक याचिका कोर्ट में दाखिल की गई है, उस पर भी जल्द ही सुनवाई होगी और वो भी देखा जाएगा कि वो श्रृंगार गौरी की पूजा करने का अधिकार जो हक है हिंदुओं को वो कब तक मिलता है। लेकिन जिस तरह तहखाने में मौजूद व्यास जी की पूजा अर्चना शुरू हो गई है, उस पर आपका क्या कहना है? अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। नमस्कार।
थोड़ा इधर।
शीतलीकरणं पुष्पैः देवताभिवन्दनम्।
थोड़ा इधर।